हे गाइस, कैसे हो आप लोग। Realme उसका P2 Pro launch कर दिया है और आज इस वीडियो में realme P2 Pro के साथ ये सारे फोन का battery drain test and battery charging test comparison करूंगा और इसी वीडियो में देखने वाले हैं कि कौन सा फोन अच्छा बैटरी बैकअप देता है, साथ ही में कौन सा फोन फास्ट चार्ज करता है। Battery Drain Test शुरू करने से पहले हर एक फोन का स्पेसिफिकेशन मैं आप लोगों को बता देता हूं। Motorola G85 में मिलता है 6.67 इंच का full HD plus POLED display, 120 hertz का रिफ्रेश रेट है, Qualcomm Snapdragon 6s Gen 3 processor है, eight G B one twenty eight G B variant है, फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी है और 33 वाट का fast charging adapter out of box मिलता है। Motorola Edge 50 Neo में मिलता है 6.4 इंच का full HD plus POLED display, थोड़ा सा छोटा कॉम्पैक्ट फोन है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, MediaTek Dimensity 7300 का प्रोसेसर है, eight G B one twenty eight G B variant है, 4310 एम एच का बैटरी है और 68 वाट का फास्ट चार्जिंग अडेप्टर भी मिलता है। Motorola Edge 50 Fusion में दिया है 6.7 इंच का full HD plus POLED display, 144 hertz का रिफ्रेश रेट है, Qualcomm Snapdragon 6s Gen 1 processor है, eight G B one twenty eight G B variant है, फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी है और 68 वाट का fast charging adapter out of box ही मिलता है। Realme P2 Pro में मिलता है 6.7 इंच का full HD plus AMOLED display, 120 hertz का रिफ्रेश रेट है, Qualcomm Snapdragon 7s Gen 2 का प्रोसेसर है, eight G B one twenty eight G B variant है, 5200 एम एच का बैटरी है और 80 वाट का फास्ट चार्जिंग अडेप्टर भी आउट ऑफ बॉक्स दिया है। OnePlus Nord CE 4 में मिलता है 6.7 इंच का full HD plus AMOLED display, यहाँ पे भी 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, लेकिन Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 processor मिलता है और eight G B one twenty eight G B variant इस फोन में है, फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड एम एच का बैटरी है, 100 वाट का fast charging adapter out of box दिया है। iQoo Z9s में मिलता है 6.77 इंच का full HD plus AMOLED display, 120 hertz का रिफ्रेश रेट है, MediaTek Dimensity 7300 का प्रोसेसर है, eight G B one twenty eight G B variant, five thousand five hundred M H battery के साथ आता है, 44 वाट का fast charging adapter out of box मिलता है। Vivo t3 Pro और iQoo Z9s Pro में सेम स्पेसिफिकेशन है, 6.77 इंच का full HD plus AMOLED display, 120 hertz का रिफ्रेश रेट दोनों ही फोन में है, Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 का प्रोसेसर दोनों ही फोन में है, eight G B one twenty eight G B variant, five thousand five hundred M H का बैटरी है और दोनों ही फोन में 80 वाट का चार्जर आउट ऑफ बॉक्स मिलता है। हर एक फोन में यहाँ पे 100% चार्ज है। तो चलो मैं यहाँ पे स्टॉप वॉच को स्टार्ट कर देता हूँ। सबसे पहले ये सारे फोन में हम लोग यहाँ पे अंतुतु बेंचमार्क को ओपन करेंगे और रन करना शुरू करेंगे। अंतुतु के बाद गीक बेंचमार्क 6 और सीपीयू थ्रॉटलिंग को रन करेंगे। एक घंटे तक ये सब कुछ रन करने के बाद बैटरी परसेंटेज देखेंगे। उसके बाद हम लोग बीजीएमआई 3 घंटे के आसपास खेलेंगे। उसके बाद यूट्यूब में वीडियो प्ले करेंगे और एंड में जाके वीडियो रिकॉर्डिंग को ऑन करेंगे और देखेंगे कितना टाइम तक ये सारे फोन बैटरी बैकअप देता है। हर एक फोन में अंतुतु बेंचमार्क रन हो चुका है दोस्तों। अगर आप लोग स्कोर के पास देखोगे सबसे ज्यादा स्कोर आया है iQoo Z9s Pro में और Vivo t3 Pro में, उसके बाद सेकंड स्कोर आया है। और वीडियो को पॉज करके हर एक फोन का अंतुतु स्कोर आप लोग चेक कर लीजिएगा। हर एक फोन में हम लोग सीपीयू थ्रॉटलिंग को यहाँ पे ऑन करते हैं और 15 मिनट के लिए सीपीयू थ्रॉटलिंग को ऑन करेंगे और देखेंगे किसका ग्राफ सबसे अच्छा आता है।
पंद्रह मिनट तक सीपीयू थ्रॉटलिंग भी दोस्तों रन हो चुका है और आप लोग वीडियो को पॉज करके ग्राफ चेक कर लीजिए। लेकिन सबसे ज्यादा खराब जो ग्राफ आया है वो iQOO Z9s में ही आया है 57% के आसपास। अब चलो हर एक फोन में बेंचमार्क 6 को ऑन करते हैं और इसको दोस्तों रन करेंगे और देखेंगे किसमें स्कोर सबसे अच्छा आता है। हर एक फोन में बेंचमार्क 6 रन हो चुका है, तो वीडियो को पॉज करके आप लोग यहाँ पे स्कोर चेक कर लीजिएगा। खैर दोस्तों अभी एक घंटा कंप्लीट नहीं हुआ है, तो जब तक एक घंटा कंप्लीट होता है तब तक दोस्तों हम लोग यहाँ पे अंतुतु बेंचमार्क को और एक बार रन करेंगे और एक घंटे के बाद मैं आप लोगों को बैटरी परसेंटेज के साथ साथ हीटिंग टेस्ट करके भी दिखाने वाला हूँ कि कितना ज्यादा फोन हीटअप हुआ है। एक घंटा कंप्लीट हो चुका है और मैं लगातार अंतुतु बेंचमार्क को रन कर रहा हूं। अब चलो हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं, ये सारे फोन कितना हीटअप हुआ है वो सबसे पहले चेक करते हैं। iQOO Z9s Pro 41 42 के आसपास चला गया है, वीवो का फोन भी 41 40 के आसपास है, iQOO Z9s 39 40 के आसपास है, वन प्लस में देखिए 38 39 है, 40 तक टच हुआ नहीं है। रियलमी के फोन में देखिए 43 के आसपास है और Motorola Edge 50 Fusion 40 के आसपास है, Edge 50 Neo 35 के आसपास है, 38 39 हो चुका है कुछ कुछ जगह में, और G85 38 के आसपास है। एक दो फोन 42 तक गया है दोस्तों, वरना सारे फोन नॉर्मली है, नॉर्मल टेम्परेचर में है। खैर अब चलो बैटरी परसेंटेज देख लेते हैं कौन सा फोन में कितना परसेंट बैटरी है। iQOO Z9s Pro में 90% है, vivo t3 Pro में 91 है, iQOO Z9s में 89 है, OnePlus में 91 है, Realme में 87 है, Edge 50 Fusion में 89 है और Edge 50 Neo में 86 है और G85 में 90 है। तो अभी तक काफी अच्छा बैटरी बैकअप यहाँ पे vivo t3 Pro और OnePlus दे रहा है। अभी हम लोग कुछ डिसाइड नहीं कर सकते। खैर चलो अभी हम लोग हर एक फोन में BGMI application को ओपन कर लेते हैं और तीन घंटे के लिए हम लोग BGMI को प्ले करेंगे और बीच बीच में मैं आप लोगों को हीटिंग टेस्ट करके भी दिखाने वाला हूं। दो घंटा कंप्लीट हो चुका है और मैं लगातार यहाँ पे BGMI play कर रहा हूँ। अब चलो बैटरी परसेंटेज मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कितना परसेंट करके बैटरी बचा हुआ है इस सारे फोन में। iQOO Z9s Pro में 77 है, वीवो में 80 हो चुका है, Z9s में 78 है, OnePlus में 79 है, Realme में 75 है, Edge 50 Fusion में 78 है, Edge 50 Neo में 74 है और G85 में 80 है। अब एक घंटा BGMI खेलने के बाद हीटिंग टेस्ट भी कर लेते हैं, देखते हैं कितना ज्यादा हीटअप हुआ है। देखिए iQOO Z9s Pro 43 के आसपास चला गया है, वीवो 41 के आसपास है, iQOO Z9s भी 40 41 के आसपास है, OnePlus 42 के आसपास पहुंच गया है, Realme के फोन 42 के आसपास है, Edge 50 Fusion देखिए 40 के आसपास है, Edge 50 Neo 40 के आसपास है और G85 40 को क्रॉस कर गया है। खैर दोस्तों नॉर्मली है, उतना ज्यादा हीटअप हुआ नहीं है और भी दो घंटे तक हम लोग यहाँ पे BGMI खेलने वाले हैं। तो चलिए तीन घंटा कंप्लीट हो चुका है। अब चलो बैटरी परसेंटेज चेक करते हैं आ, कितना परसेंट बैटरी बचा हुआ है इस सारे फोन में। G85 में 69 है, Edge 50 neo में 60 है, फ्यूजन में 66 है, Realme में 62 है, OnePlus में 67 है, iQOO Z9s में 67 है, Vivo में 68 है और Z9s Pro में 65 है। तीन घंटे के बाद तीन घंटे के बाद फिर से मेजरमेंट करेंगे और तीन घंटे के बाद हीटिंग टेस्ट करके भी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि कितना ज्यादा हीट अप हुआ है ये सारे फोन। चार घंटा कंप्लीट हो चुका है। अब चलो बैटरी परसेंटेज दिखा देता हूँ कितना परसेंट करके बैटरी बचा हुआ है इस सारे फोन में। Moto G85 में 57 है, Edge 50 neo में 46 है, फ्यूजन में 54 है, Realme में 49 है, OnePlus में 53 है, iQOO Z9s में 56 है, Vivo में 55 है और Z9s Pro में 55 है। अब चलो हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं कितना ज्यादा हीटअप हुआ है ये फोन। iQOO का फोन 40 के आसपास है, Vivo का फोन देखिए 40 के आसपास है, Z9s 39 के आसपास है, OnePlus भी 40 के आसपास है, Realme के फोन में देखोगे 40 के आसपास है, फ्यूजन में भी 39 के आसपास है, नियो में देखिए 40 के आसपास है और G85 37 38 के आसपास है, तो नॉर्मल है। अब चलो YouTube को ओपन कर लेते हैं हर एक फोन में और अभी हम लोग दो घंटे के लिए YouTube video को प्ले करेंगे और देखेंगे YouTube video play करने के टाइम में कितना जल्दी जल्दी बैटरी ड्रेन होता है। छह घंटा कंप्लीट हो चुका है और मैं लगातार दो घंटे तक मूवी प्ले कर रहा हूं। अब चलो बैटरी परसेंटेज दिखा देता हूं कितना परसेंट करके बैटरी बचा हुआ है इस सारे फोन में। Moto G85 में 41% है, Moto Edge 50 Neo में 28% है, फ्यूजन में 38 है, Realme में 37 है, OnePlus में 39 है, iQOO Z9s में 43 है, Vivo में 39 है और Z9s Pro में 36 है। तो काफी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे निकाल के दे रहा है iQOO Z9s। अब दोस्तों YouTube में मूवी हम लोग प्ले नहीं करेंगे और मूवी देखने दौरान उतना ज्यादा फोन हीटअप भी होता नहीं है। अभी हम लोग फुल एच डी थर्टी एफपीएस करके कैमरा के अंदर वीडियो रिकॉर्डिंग को स्टार्ट करेंगे और देखेंगे वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम में कितना जल्दी जल्दी बैटरी ड्रेन होता है। सात घंटा कंप्लीट हो चुका है और एक घंटे तक मैं यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ फुल एच डी थर्टी एफपीएस करके। तो सबसे पहले चलो हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं, देखते हैं आ, कितना ज्यादा हीटअप हुआ है। देखिए iQOO Z9s Pro 43 46 के आसपास चला गया है, वीवो का फोन भी 46 के आसपास हीटअप हो गया है, चेक कर लीजिए। iQOO Z9s 42 के आसपास है और यहाँ पे OnePlus में देखोगे OnePlus का फोन भी 44 के आसपास है, Realme भी 44 के आसपास है, Motorola Edge 50 Fusion 47 तक चला गया है हिट में। और नियो में देखिए, नियो में भी 45 के आसपास है, G85 में देखिए 43 के आसपास है। अब चलो बैटरी परसेंटेज देख लेते हैं कितना परसेंट करके बैटरी बचा हुआ है इस सारे फोन में। iQOO Z9s Pro में 18%, Vivo में 21%, iQOO Z9s में 32 है, OnePlus में 22 है, Realme में 19 है, फ्यूजन में 16 है और Edge 50 Neo में 7% है, Motorola G85 में 24% है। तो जल्दी जल्दी स्विच ऑफ होगा Motorola Edge 50 Neo। काफी अच्छा बैटरी बैकअप दे रहा है दोस्तों iQOO Z9s, बहुत ही अच्छा है।
Motorola Edge 50 Neo switch off हो चुका है 7 आवर्स 19 मिनट में और सबसे पहले यही फोन स्विच ऑफ हुआ है। अब इसका हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं, देखते हैं कितना ज़्यादा हीट अप हुआ है। देखिए फ्रंट साइड में 46 के आसपास हीट अप हुआ है और पीछे की तरफ मेजरमेंट कर लेते हैं। पीछे की तरफ देखिए 44, 45 के आसपास है। तो हाँ, कैमरा ओपन करने से थोड़ा सा तो हीट होता है। बाकी ये सारे फोन स्विच ऑफ होने के लिए और कितना टाइम लगता है वो चेक करते हैं। Motorola Edge 50 Fusion भी स्विच ऑफ हो चुका है 7 आवर्स 40 मिनट में। अब इसका हीटिंग टेस्ट करते हैं, देखते हैं कितना ज़्यादा हीट अप हुआ है। देखिए 49, मैं कई बार इसका Battery Drain Test कर चुका हूं, हर बार 50 को क्रॉस किया है, तो बहुत ज़्यादा हीट अप होता है मोटोरोला का ये फोन। पीछे में देखिए 51 चला गया है, तो बहुत ज़्यादा हीट अप है। मैं थोड़ा सा ब्राइटनेस को लो कर देता हूँ तो और भी आप लोगों को क्लियर कट दिखाई देगा। तो 51, 52 के आसपास चला गया है, तो बहुत ज़्यादा हीट अप होता है। iQoo Z9s Pro भी स्विच ऑफ हो चुका है 7 आवर्स 41 मिनट में। अब इसका भी हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं। देखिए 48, 50 को टच किया है, देखिए 50, 51 हो गया है, तो ये भी बहुत ज्यादा हीट अप हो गया है। अगर इसके पीछे की तरफ मैं देखूं तो पीछे की तरफ भी 49, 50 तक चला गया है। तो हाँ, ये फोन भी बहुत ज्यादा हीट अप होता है कैमरा ओपन करने के टाइम में। वीवो का फोन भी स्विच ऑफ हो चुका है 7 आवर्स 54 मिनट में। अब चलो इसका हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं। देखिए ये भी 51 तक चला गया है दोस्तों। तो कैमरा ओपन करके रखा था, बहुत ज्यादा हीट अप होता है दोस्तों। पीछे की तरफ देखिए, पीछे की तरफ भी 49 के आसपास है। तो हाँ, बहुत ज्यादा गर्म हो गया है ये सारे फोन। खैर अभी 8 घंटे के बाद इस सारे फोन का मैं मेजरमेंट करने वाला हूं कि कितना ज्यादा हीट अप होता है ये सारे फोन। 8 घंटा कंप्लीट हो चुका है। अब चलो बैटरी परसेंटेज हर एक फोन का मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ। iQoo Z9s में 17% है, OnePlus Nord CE 4 में 10% है, Realme में 4% और Moto G85 में अभी भी 7% बचा हुआ है। तो ये सारे फोन 8 घंटा को क्रॉस किया है, लेकिन ये चार फोन आठ घंटे आठ घंटे से पहले स्विच ऑफ हो गया है। तो जब तक स्विच ऑफ नहीं होता है तब तक हम लोग यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग को ऑन कर देते हैं। Realme का फोन भी स्विच ऑफ हो चुका है 8 आवर्स सिक्स मिनट में। अब इसका भी हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं। देखिए ये फोन 43 के आसपास है, 43 42 के आसपास है। तो ये फोन ज्यादा हीट अप हुआ नहीं है, 42 के आसपास है, तो ये नॉर्मल है। Moto G85 भी स्विच ऑफ हो चुका है दोस्तों 8 आवर्स 23 मिनट में। अब चलो इसका भी हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं, देखते हैं ये फोन कितना ज्यादा हीट अप हुआ है। 39 के आसपास है दोस्तों, तो ये बहुत ठंडा है, 40 को भी क्रॉस नहीं किया। अगर बैक साइड की तरफ देखोगे तो भी 39 के आसपास है। iQoo Z9s भी स्विच ऑफ हो चुका है 9 आवर्स 5 मिनट में, तो ये बहुत ज्यादा टाइम लगा दिया है स्विच ऑफ होने के लिए। अभी अगर हीटिंग देखोगे तो 44 के आसपास है फ्रंट साइड में, और पीछे की तरफ देखिए 30, 44, 45 के आसपास है। 30 मिनट के लिए फोन को रेस्ट देते हैं, उसके बाद हर एक फोन को चार्जर के साथ कनेक्ट करते हैं। सारे ही फोन को चार्जर के साथ कनेक्ट कर दिया हूं। अब चलो एक एक करके सारे ही फोन के पावर को ऑन करते हैं और चार्जिंग को शुरू करते हैं। मैं यहाँ पे स्टॉप वॉच को भी स्टार्ट कर देता हूँ। हर एक फोन में चार्जिंग का सिंबल यहाँ पे आ चुका है। दस मिनट हो चुका है। चार्जिंग के पास देखिए iQOO Z9s Pro में 20% है, वीवो के फोन में भी 20% है, iQOO Z9s में 17% है, OnePlus में 36 हो चुका है, Realme के फोन में 28 है, Moto Edge 50 Fusion में 26 है, Edge 50 Neo में 29 है और G85 में 19% चार्ज हो चुका है। अगर आप लोगों को हमारे कंटेंट पसंद आ रहा है लाइक करके जरूर बताना दोस्तों और सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आगे देखने के लिए। और अगर आपके फ्रेंड ये सारे फोन में से कोई भी फोन परचेस करने के लिए जा रहा है तो उसको ये वीडियो जरूर शेयर करना। 20 मिनट कंप्लीट हो चुका है। iQOO Z9s Pro में 39 है, वीवो में 37 है, iQOO Z9s में 34 है, OnePlus में 61 है, Realme में 47 है, Moto Edge 50 Fusion में 43 है, Edge 50 Neo में 46 है और G85 में 32 है। अब चलो हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं, देखते हैं कौन सा फोन कितना ज्यादा हीट अप हुआ है। देखिए iQOO Z9s Pro 37 के आसपास है, वीवो 37 के आसपास है, Z9s भी 35 36 के आसपास है, OnePlus का फोन 35 के आसपास है, Realme का फोन 36 के आसपास है, 37 भी कहीं कहीं हो चुका है। फ्यूजन में देखोगे 37 36 के आसपास है और Edge 50 Neo 36 है और यहाँ पे G85 35 है। तो नॉर्मल है, उतना ज्यादा हीट अप हुआ नहीं है चार्जिंग के टाइम में। 39 मिनट में OnePlus Nord CE 4 में फुल चार्ज हो चुका है दोस्तों। अब चलो हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं, देखते हैं कितना ज्यादा हीट अप हुआ है। देखिए 35 के आसपास है, तो चार्जिंग के टाइम में ये सारे फोन उतना ज्यादा हीट अप होता नहीं है, 35 डिग्री है। बाकी ये सारे फोन का चार्जिंग आप लोग वीडियो को पॉज करके भी चेक कर लीजिए। iQOO Z9s Pro में 100% चार्ज हो चुका है 51 मिनट में। अब चलो हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं कितना ज्यादा हीट अप हुआ है ये फोन। देखिए 38 के आसपास चला गया है, 39 भी कुछ कुछ जगह में हुआ है। तो ऑब्वियसली दोस्तों चार्जिंग के टाइम में ये थोड़ा सा हीट अप हुआ है। 51 मिनट के अंदर Motorola Edge 50 Fusion में भी 100% चार्ज हो चुका है। अब चलो इसका भी हीटिंग टेस्ट करके देख लेते हैं ये कितना ज्यादा हीट अप हुआ है। देखिए 38 के आसपास ये फोन भी हीट अप हो गया है। Edge 50 Neo में भी 100% चार्ज हो चुका है, वो भी 51 मिनट के अंदर 52 होता जा रहा है। खैर यहाँ पे हीटिंग टेस्ट करके देख लेते हैं, ये फोन भी 37 के आसपास है दोस्तों। Realme के फोन में भी 100% चार्ज हो चुका है 52 मिनट के अंदर, मतलब ये चारों फोन एक ही टाइम में फुल चार्ज किया है। अब इसका भी हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं, ये फोन कितना ज्यादा हीट अप हुआ है। देखिए 37 के आसपास हीट अप हुआ है दोस्तों। 56 मिनट में Vivo T3 Pro भी फुल चार्ज हो चुका है 100%। अब इसका हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं। देखिए 37 के आसपास ये फोन भी हीट अप हुआ है। वन आवर सेवन मिनट में iQOO Z9s में फुल चार्ज हो चुका है 100% चार्ज। अब इसका भी हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं, देखते हैं कितना ज्यादा हीट अप हुआ है। देखिए 35 के आसपास है। Moto G85 में फाइनली फुल चार्ज हो चुका है 100%, वो भी वन आवर 35 मिनट में। अब इसका हीटिंग टेस्ट कर लेते हैं, देखते हैं कितना ज्यादा हीट अप हुआ है। देखिए 34 35 के आसपास हीट अप हुआ है, तो ज्यादा हीट अप हुआ नहीं है। ये था दोस्तों चार्जिंग टेस्ट वीडियो। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो।